तो पिछली बार हम लोगों ने गॉस लॉ का एप्लीकेशन करके spherical charge distribution के लिए electric field का मान पता किया था किसी जगह पे। तो आज हम एक दूसरी सिमेट्री का इस्तेमाल करने जा रहे हैं, जहां जिसको हम कहते हैं सिलिंड्रिकल सिमेट्री और cylindrically symmetric charge distribution. तो पहले इसकी चर्चा करेंगे कि क्या इसका मतलब हुआ cylindrically symmetric charge distribution, यानी हमारे जो चार्जेस हैं स्पेस में डिस्ट्रीब्यूटेड हैं और इस ढंग से डिस्ट्रीब्यूटेड हैं कि उसको हम लोग ये नाम देते हैं cylindrically symmetric charge distribution. और उसके कारण से, वैसे charge distribution के कारण स्पेस के डिफरेंट पॉइंट्स में क्या electric field होगा, क्या उसका मैग्नीट्यूड होगा, क्या डायरेक्शन होगा, ये हम लोग निकालेंगे और इसके लिए हम लोग गॉस लॉ की सहायता लेंगे। तो ये एजेंडा है। तो ये क्या होता है cylindrically symmetric charge distribution, इसके जानने के पहले हम लोग coordinate system में सिलिंड्रिकल पोलर coordinates इसकी थोड़ी सी व्याख्या कर लें। सिलिंड्रिकल पोलर coordinates या केवल Cylindrical coordinates भी कहते हैं, इसी को केवल Cylindrical coordinates भी कहते हैं, इसको आप साइलेंट भी कर लीजिए, Cylindrical coordinates, उसको भी spherical coordinates कई बार कहते हैं। तो अगर पहले हम यहाँ तस्वीर पे कर लें थोड़ा सा, उसके बाद हम आपको कुछ दिखाएंगे इसके एक्सेस। तो जैसे हम लोगों ने spherical coordinate system बनाया था, उसमें एक्स वाई जेड एक्सेस लिए थे, जेड यहाँ, वाई यहाँ और एक्स यहाँ, अर्थात ये जो एक्स एक्सिस है ये इस तरफ को निकल रहा है। जो अगर हम ऐसे एंटी क्लॉकवाइज घुमाएं वाई से जेड की तरफ तो एक्स की तरफ निकलना चाहिए उसके अनुसार। ऐसा ही यहाँ भी हम करेंगे इसके लिए भी। और जो कोई पॉइंट होगा जिसके हम coordinates लिखने वाले हैं, वहाँ से हम लोग इस एक्स वाई एक्सिस पे जो तल है, एक्स वाई प्लेन है, इस प्लेन पे हम परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे और वो परपेंडिकुलर जहाँ इस प्लेन को मिलेगा उसको हम ओरिजिन से मिलाते हैं और इस एंगल को एक्स एक्सिस के साथ जो एंगल बनता है इसको हम phy कहते हैं।
ये वही phy है जो हमने spherical पोलर कोऑर्डिनेट के समय में लिया था, सेम phy वहाँ भी ऐसे ही था। इसके अगर आपको spherical पोलर coordinates लिखने हैं तो आर थीटा phy, तो उसमें जो phy है वो phy का रेसिपी यही थी कि वहाँ से आप एक्स वाई प्लेन पे परपेंडिकुलर डालो, ओरिजिन से उसको मिलाओ और तब वो जो एंगल है वो phy बनेगा। एक्स एक्सिस से जो एंगल है वो phy बनेगा। इसके पैरेलल अगर आप यहाँ डालें तो वो जेड एक्सिस पे परपेंडिकुलर पड़ेगा। ये इसके यहाँ से अगर आप जेड एक्सिस पर लंब डालेंगे, परपेंडिकुलर डालेंगे, ध्यान रखिए ये पी पॉइंट इस प्लेन के अंदर में होना ज़रूरी नहीं है, जो मेरी ड्राइंग का इसीलिए टेढ़ा टेढ़ा दिखा रहा हूँ। ये पी पॉइंट समझो कि बाहर में कहीं है, इस प्लेन के बाहर, वाई जेड प्लेन के बाहर कहीं है और वहाँ से हम परपेंडिकुलर डाल रहे हैं। ये जो प्लेन है ये बड़ा यूज़फुल है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट प्लेन है और ये पूरा प्लेन अगर phy बराबर ज़ीरो हो जाए तो ये एक्स जेड प्लेन के साथ मिल जाता है और जैसे जैसे phy बढ़ता है ये प्लेन ऐसा घूमता जाता है जेड एक्सिस के अराउंड, तो वही phy है ये। तो यहाँ से ये जो डिस्टेंस है या पी पॉइंट का इस जेड एक्सिस से जो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है इसको हम कहेंगे एस, और ये एंगल हो गया phy, और इसका जो जेड कोऑर्डिनेट है, ये जो लेंथ है, ये जो लेंथ है या यहाँ ये जो लेंथ है ये हो जाएगी जेड, और ये तीन चीज़ इकट्ठा कर दीजिए आप, एस, phy और जेड, तो इसको हम कहेंगे कि हमने Cylindrical coordinates लिख दिए, इस पॉइंट के Cylindrical coordinates लिख दिए। तो जैसे हम आर थीटा phy लिखते हैं, एक्स वाई जेड लिखते हैं, वैसे हम एस phy जेड लिख रहे हैं। कई टेक्स्ट बुक्स इसको रो लिखती हैं और कुछ कुछ सिंबल्स यूज़ होते हैं। ये ग्रिफिथ्स की किताब के अंदर में उन्होंने ये सिंबल एस इस्तेमाल किया और वही मैं भी वहाँ से प्रेरणा लेकर के और हम मैं भी इसी का इस्तेमाल करूँगा। तो इसको अगर आप टेबल पर देखें थोड़ा, तो हमने एक मॉडल बनाने की कोशिश की है, यहाँ पे दिखाते हैं आपको। ये देखिए, ये लाइन सोचिए कि ये पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में ऐसे लाइन जा रही है और इसको आप इधर भी बढ़ा लीजिए, सोच अपने अपने दिमाग में, ये एक्स एक्सिस जो है वो पूरा, ये पूरी लाइन जो है, ये पूरी लाइन एक्स एक्सिस है। इसी तरह से ये वाई एक्सिस दिख रहा होगा और इस वाई एक्सिस को भी आप इधर बढ़ा लीजिए, ये पूरी लाइन वाई एक्सिस है, ये पॉजिटिव जेड एक्सिस है, उसको नीचे पूरा बढ़ा लीजिए तो वो पूरा जेड एक्सिस बनेगा। तो ऐसे एक्स वाई जेड, अगर आप एक्स से वाई की तरफ जाएं या इस तरफ का वेक्टर एक्स की तरफ का वाई की तरफ का क्रॉस प्रोडक्ट करें, I cap cross J cap, तो के कैप होना चाहिए। तो डायरेक्शन हमेशा वैसा अपने को चूज़ करना ही करना है।
अब स्पेस में मान लें यहाँ कोई पॉइंट है, तो मान लो मैंने इसको यहाँ रखा और ये पॉइंट हो गया, ये कोई स्पेस में यहाँ कोई पॉइंट है, कहीं भी हो सकता है, यहाँ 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 यहाँ, ऊपर नीचे कहीं भी हो सकता है, तो ये एक पॉइंट है और इसके मुझे Cylindrical coordinates लिखने हैं। इस पॉइंट के जो टिप है, जो टिप दिख रही है, ये जो टिप दिख रही है, ये टिप यहाँ पे किनारा इसका कोना, उस पॉइंट के हम Cylindrical coordinates लिखना चाहते हैं। तो हम क्या करेंगे, इस पॉइंट से इस एक्स वाई प्लेन पे, यहाँ एक्स वाई प्लेन को क्या है, ये अपनी जो टेबल का प्लेन है, ये एक्स वाई प्लेन है, इस पे हम लंब डालेंगे, परपेंडिकुलर डालेंगे। तो कैसा परपेंडिकुलर बनेगा, अगर हम यहाँ से इस, इस प्लेन पे परपेंडिकुलर डालें तो ऐसा बनेगा, इस टाइप से। इस जगह से आप इस पे पर, लंब डालिए परपेंडिकुलर, यहाँ देखिए ये सब परपेंडिकुलर हो रहा है, ये परपेंडिकुलर बनेगा। ये जो पॉइंट है जहाँ ये परपेंडिकुलर आके गिरता है उसको आप देखें, उसको आप मार्क कर लें, उसको आप मार्क कर लें, ये, ये यहाँ आकर के गिरा ये। तो बोर्ड पे जो हमने परपेंडिकुलर डाला था एक्स वाई प्लेन पे, वो पॉइंट यहाँ है, ये ये हमारा पॉइंट है जिसके मैं coordinates लिख रहा हूँ। यहाँ से मैंने ये परपेंडिकुलर डाला और ये जो पॉइंट है इसको मैंने मार्क किया, वही पॉइंट यहाँ में ये रेड मार्क मैंने यहाँ लगा रखा है। यहाँ से ये परपेंडिकुलर डाला और ये परपेंडिकुलर आग पे यहाँ पे गिरा। अब ओरिजिन से मिला दीजिए, ओरिजिन से इसको मिला दीजिए, ये ओरिजिन है और ओरिजिन से इसको आप मिला दें एक स्ट्रेट लाइन लेकर के। तो समझो कि हमने ये मिलाया ऐसा करके, ऐसा करके हमने जहाँ परपेंडिकुलर गिरा था उसको मिला दिया, तो वो लाइन बन गई। और इस लाइन का एक्स एक्सिस के साथ जो एंगल है वो phy है, अर्थात ये एंगल, ये जो एंगल है एक्स एक्सिस के साथ ये phy है, ये एक्स एक्सिस है और एक्स एक्सिस के साथ इसका जो एंगल है ये phy है। तो phy बराबर ज़ीरो अगर होता तो ये पॉइंट कहाँ होता, phy बराबर ज़ीरो होता तो इस पॉइंट को यहाँ होना चाहिए था। अर्थात अगर हम ये सारे पॉइंट्स लें इस एक्स एक्सिस के ऊपर वाले, ये सब, ये इनमें से कोई एक पॉइंट लें, इनमें से कोई एक पॉइंट अगर हम लेते हैं इस प्लेन में, अगर कोई पॉइंट यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, और परपेंडिकुलर डालते हैं तो एक्स एक्सिस के ऊपर पड़ जाता है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस के ऊपर पड़ जाता है, तो वो phy बराबर ज़ीरो होगा। और हम इस तरफ को खिसक गए, इस तरफ को घूम गए, तो phy एंगल घूम गए, ये पॉइंट हो गया अभी जिसका ये बना। और इसकी जो लेंथ है, ये जो लाइन मैंने डाली है इसकी जो लेंथ है वही एस है, वही एस है, और यही लेंथ जो है वो वास्तव में इस पॉइंट से और इस जेड एक्सिस की भी लेंथ है। ये देखो, ये वाली, ये लेंथ, ये z axis है, z axis से इस पॉइंट का जो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, ये लाइन और ये लाइन ये पैरेलल है ना, इसी के पैरेलल पैरेलल ये आएगा, तो ये लाइन उतनी ही बड़ी है जितनी बड़ी ये है। तो s जो है वो इस पॉइंट का z axis से परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, और आप परपेंडिकुलर डालेंगे तो ये नीचे में ये, ये वो भी वही लेंथ s बनेगा। और जो ये दूरी है z, इसका जो z coordinate, Cartesian z coordinate जो है, यानी इस ये z की डायरेक्शन में कितना ऊपर है, तो वो z है, तीसरा कोऑर्डिनेट वो है। तो ये हमारा यहाँ से यहाँ तक का ये z हो गया, यहाँ से यहाँ तक का ये s हो गया, और यहाँ से ये एंगल phi हो गया। तो आप सोचो s पर पहले सोचो s का वैल्यूज क्या हो सकता है। कहीं भी पॉइंट लेंगे, यहाँ वहाँ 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 कहीं भी पॉइंट लेंगे तो इसका वैल्यू ज़ीरो से इन्फिनिटी हो सकता है। S है z axis से डिस्टेंस, वो इस डायरेक्शन में डिस्टेंस है कि इस डायरेक्शन में, कि इस डायरेक्शन में, कि इस डायरेक्शन में, कि इस डायरेक्शन में, वो बात नहीं। जहाँ भी आपका पॉइंट है वहाँ से आप z axis पर लंब डालो और वो जो लेंथ आ गई वो s हो गई। तो s का मान ज़ीरो से लेकर के इन्फिनिटी तक हो सकता है अगर आप सारे पूरे थ्री डायमेंशन के पॉइंट्स को सोचें। phy का मान क्या हो सकता है? अगर यहाँ है, इस प्लेन में हम हैं, इस वाले प्लेन में हम हैं, ये जो एक्स जेड प्लेन है, तो वहाँ पर पॉजिटिव साइड में तो हमारा phy ज़ीरो है। फिर हम phy को थोड़ा बढ़ाएंगे तो हम इधर के पॉइंट्स पकड़ेंगे, ये सब पॉइंट्स पकड़ेंगे, इस प्लेन के सारे पॉइंट्स पकड़ेंगे, और बढ़ाएंगे तो इधर आएंगे। जब 90 डिग्रीज कर देंगे तो हम इस वाई एक्सिस के ठीक ऊपर पहुंचेंगे, जेड पॉजिटिव वाई एक्सिस के ठीक ऊपर पहुंचेंगे। तो वो जो पॉइंट्स होंगे ठीक ऊपर या ठीक नीचे, वो जो उस प्लेन में पूरे पॉइंट्स हैं वहाँ पर phy बराबर 90 डिग्रीज हो गया है। हम यहाँ से 90 डिग्रीज घूम गए। ऐसे ही आप बढ़ो, इधर बढ़ो, आप 180 डिग्रीज घूम जाओगे तो आप यहाँ पहुँच जाओगे, इस प्लेन में पहुँच जाओगे। तो इधर जो नेगेटिव एक्स एक्सिस और जेड एक्सिस वो मिला के जो प्लेन बन रहा है, आधा बन रहा है, उसके जो पॉइंट्स हैं उनके लिए phy बराबर 180 डिग्रीज है। और घूम जाए तो 180 से भी ज़्यादा बढ़ सकते हैं, और घूम जाएं 270 हो सकता है। जब आप नेगेटिव वाई एक्सिस के ठीक ऊपर हों या ठीक नीचे हों तो 270 डिग्रीज हो सकता है, और घूम जाएं तो 360 डिग्री तक जा सकते हैं। तो phy का जो मान है वो 0 से 360 तक जा सकता है। और z, z coordinate तो ओरिजिन से शुरू होकर के और प्लस साइड में इन्फिनिटी और माइनस साइड में इन्फिनिटी। तो सारे पॉइंट्स को अगर कवर करना है तो उसके रेंज पहले हम यहाँ बोर्ड पे लिख लें। ये s जो है, s can vary from 0 to infinity, ये phi can vary from 0 to 2 pi। Equal आप लगा लीजिए जहाँ भी आप लगाना चाहें, इन्फिनिटी में इक्वल लगाने का तो कोई मतलब होता नहीं है। इसमें से आप चाहें दोनों पे लगा दीजिए, दोनों एक ही हो जाएंगे, 0 और 2 पाई एक ही हो जाएंगे। और z जो है वो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी।
ये इसके रेंज हैं। तो इस तरीके से करके हम इसके Cylindrical coordinate डिफाइन करते हैं। अब चलें हम जो एक्सिस हैं हमारे वो उसमें एस, phy और जेड, उनके डायरेक्शंस में यूनिट वेक्टर्स, जिसको हम लोग लिखते हैं एस कैप और phy कैप और जेड कैप, ऐसा लिखेंगे हम। एस कैप, phy कैप और जेड कैप, ये क्या है? ये यूनिट वेक्टर्स हैं। किन डायरेक्शंस में, वो हम अब भी बताएंगे आपको। एस कैप, एस कैप का मतलब है, इस एस कैप का मतलब है कि आप phy को कांस्टेंट रखें, phy को मत बदलिए, जेड को मत बदलिए, अनचेंज्ड, और एस को बढ़ा दीजिए, एस की जगह एस प्लस डी एस कीजिए, एस के बढ़ने की दिशा खोजिए, एस किस तरफ जाने से बढ़ रहा है, phy बदलना नहीं चाहिए, जेड बदलना नहीं चाहिए, एस किस तरफ जाने से बढ़ रहा है उस दिशा को खोजिए, उस दिशा में जो यूनिट वेक्टर होगा उसको हम एस कैप लिखेंगे। तो पहले ब्लैक बोर्ड के चित्र पर देख लेते हैं। अगर हमें phy नहीं बदलने देना है तो हमको इसी प्लेन में रहना है, इसी प्लेन में रहना है, इस, इस रेक्टेंगल में रहने को नहीं कह रहा हूँ, इस, इस प्लेन में, हाफ प्लेन में रहने को कह रहा हूँ, जिसमें phy का इतना फिक्स्ड मान है। तो इससे इधर नहीं घूमना, इससे इधर नहीं घूमना, जेड नहीं बदलना, ऊपर नहीं जाना, नीचे नहीं जाना, केवल एस बदलना। तो ये जो लाइन है इसी लाइन को लंबी कर सकते हैं हम, इसी के डायरेक्शन में ऐसे बढ़ सकते हैं। तो ये एस यहाँ पर पॉइंट लेंगे हम, तो इस पॉइंट के लिए phy वही है जो इस पॉइंट के लिए, यहाँ से भी परपेंडिकुलर डालोगे आप तो यहाँ पड़ेगा, सेम लाइन हो जाएगी, सेम लाइन। तो इसलिए इसका phy वही है, जेड भी वही है, जो ये जेड है वही ये जेड है, लेकिन एस बदल गया, पहले एस इतना था, अब एस इतना हो गया। ये जो डायरेक्शन है ये एस कैप का डायरेक्शन है। टेबल वाले चित्र को देखो, टेबल वाले चित्र में आइए, मेरा पॉइंट कहाँ है अभी? पॉइंट हमारा इस जगह पर है, ये, ये टिप जो है, ये टिप जो है ये पॉइंट है। तो अभी जो एस है वो यहाँ से आप ऐसा मिलाइए, ये, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये एस है, इसको बढ़ाना है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस को एस को बढ़ाना है, लेकिन phy नहीं बदलना चाहिए। तो हम इधर नहीं घूम सकते, हम इधर नहीं घूम सकते, हम इधर नहीं जा सकते, हम इधर नहीं जा सकते, हमको यहीं रहना है, इसी प्लेन में रहना है। जेड नहीं बदलना है, ऊपर नहीं जाना है, नीचे नहीं जाना है, तो हम कहाँ जा सकते हैं? एस को बढ़ाने का एक ही तरीका है कि हम इसी को थोड़ा और ऐसे बढ़ा दें। अभी जो ये इतना बड़ा एस है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, इसको हम और इतना बड़ा कर दें, हम पॉइंट इधर मूव करना पड़ेगा मुझे, इस पॉइंट को इधर मूव करना पड़ेगा, तब एस का एस प्लस डी एस बनेगा। ये जो डायरेक्शन है उसको हम एस कैप डायरेक्शन कहते हैं, और इस पॉइंट के लिए वो एस कैप डायरेक्शन इस तरफ है, अगर ये मैं पॉइंट बदल दूं, अगर मैं ये पॉइंट बदल करके यहाँ से हटा के कहीं और ले जाऊं और फिर वहाँ पे एस कैप खोजूं, तो फिर वही है, वहाँ से जेड एक्सिस पे परपेंडिकुलर डालिए और वो जो लाइन आएगी उसी को बढ़ाइए आगे, वो जो डायरेक्शन होगा वो उस जगह का एस कैप का डायरेक्शन होगा। तो ये ध्यान रखना कि हमारा एस कैप का डायरेक्शन अलग अलग जगह पर अलग अलग है। अब चलते हैं phy कैप का डायरेक्शन। तो पहले ब्लैक बोर्ड पर देख लेते हैं phy कैप किधर होगा। phy कैप का मतलब है, जो phy कैप है, इस phy कैप का मतलब है कि phy को बदलना है, एस और जेड को अनचेंज रहना है। एस नहीं बदलना चाहिए, जेड नहीं बदलना चाहिए, और phy बदल करके phy प्लस डी phy हो जाना चाहिए, ये हो जाना चाहिए। किधर जाएं हम? यहाँ थे, हम यहाँ थे, ये मेरा पॉइंट था, यहाँ पर है एस phy जेड, ये एस है, ये phy एंगल है और जेड ये हाइट है। एस को बदलना नहीं, इतनी इतनी ही दूरी के ऊपर पॉइंट चाहिए। तो अगर एस को बदलना नहीं है तो इसका मतलब है कि हम उस सिलेंडर के ऊपर हैं जिसकी त्रिज्या एस है, उसी पे कहीं, उसी के surface पे कहीं पर रहना पड़ेगा। एस को बदलना नहीं, जेड को बदलना नहीं, ऊपर जाना नहीं, नीचे जाना नहीं, तो ऊपर जाना नहीं, नीचे जाना नहीं, और इस phy को हमें चेंज करना पड़ेगा। एस उतना ही बड़ा रहना चाहिए और phy को phy प्लस डी phy कर देना चाहिए। तो कहाँ जाएं हम? इसको और घुमाना पड़ेगा हमें, ऐसे घुमाना पड़ेगा, इसको ऐसे घुमाना पड़ेगा, ऐसे, और ऐसा कुछ यहाँ पे परपेंडिकुलर आएगा और ये डी phy एंगल बनेगा, ऐसे, ये ऐसे घूमेगा। टेबल पर आइए, ज़्यादा अच्छा दिखेगा कि ये phy डायरेक्शन किधर है। तो फिर से ये एस है और ये ये एंगल इधर, ये जो एक्स एक्सिस के परपेंड के पैरेलल आप यहाँ भी सोच सकते हैं, ये ये देखिए, ये ऐसा, ये एक्स एक्सिस के पैरेलल है, तो ये एंगल phy है। अब यहाँ से मुझे चलना है और phy को बदलना है, phy को phy प्लस डी phy करना है, ऊपर नहीं जाना, नीचे नहीं जाना, और एस की इसका वैल्यू भी नहीं बदलना, रेडियस इतना ही होना चाहिए। तो हम कैसे घुमाएंगे? हम इसको ऐसे घुमाएंगे, ये phy बढ़ा, ये कुछ phy है अभी, इसके साथ जो एंगल है ये phy है, और यहाँ से अगर हमें इस जगह से चलना है जिस दिशा में phy बढ़े, तो ये ऐसा phy बढ़ेगा इधर जाने से। तो ये जो इधर जाने वाला डायरेक्शन है यही phy कैप डायरेक्शन है, ये डायरेक्शन phy कैप का डायरेक्शन है। तो अगर हम छोटे तीर से दिखाएं आपको, तो हमने अभी कहा था कि ये एस कैप का डायरेक्शन है जिसमें एस बदल रहा है, बढ़ रहा है, और ये phy कैप का डायरेक्शन हो गया, ये ये इस तरफ को जाना पड़ेगा, इस तरफ को जाना पड़ेगा, तब ये phy बदलेगा, एस नहीं बदलेगा और जेड नहीं बदलेगा। ये phy कैप का डायरेक्शन है और ये एस कैप का डायरेक्शन है।
और जेड कैप तो आप समझ ही गए, जिसमें जेड को बदलना है तो जेड को बदलना है मतलब आप जेड को जेड प्लस डी जेड कीजिए तो पॉजिटिव डायरेक्शन में, पॉजिटिव जेड डायरेक्शन में आप बढ़ें वो जेड कैप हो जाएगा। तो अगर हम इसको भी एक तीर से दिखाने की कोशिश करें तो ये जेड कैप है, ये एस कैप इधर, phy कैप इधर और जेड कैप इधर, ये तीन हमारे यहाँ पे यूनिट वेक्टर्स हो गए जो कि इस Cylindrical coordinate systems में जो एस phy जेड हैं उनके बढ़ने की दिशाओं में ये यूनिट वेक्टर्स हैं। और ये सारा सब कुछ बदल जाएगा अगर ये पॉइंट यहाँ नहीं होगा, यहाँ हो जाए, वहाँ हो जाए, वहाँ हो जाए। अगर हम इसको थोड़ा अब परिवर्तन करने की कोशिश करें, हम यहाँ पहुँच जाएं, मान लीजिए ये पॉइंट मेरा यहाँ है, तो अब जब हम यहाँ से परपेंडिकुलर डालेंगे तो ये ऐसे पड़ेगा, यहाँ पड़ेगा, इसको हमें मिलाना पड़ेगा, यहाँ जाएंगे हम, यहाँ पहुँच जाएंगे, दूसरा phy हो गया। यहाँ जो एस है वो इस डायरेक्शन में, ये देखिए ये, ये जो पॉइंट है इसका अगर हम एस डायरेक्शन खोजें तो ये एस डायरेक्शन है, ये यहाँ से, यहाँ से ये आगे बढ़ता हुआ ऐसे, ये एस डायरेक्शन है, ठीक है ना, यहाँ से ये एस को आगे बढ़ता हुआ ये एस डायरेक्शन है। इस जगह पे जेड एक्सिस पर लंब डालना है और जेड एक्सिस पर जो लंब है उसी को बढ़ा देना है, तो वो एस डायरेक्शन बन गया। तो यहाँ का एस डायरेक्शन ये है, यहाँ का phy डायरेक्शन ये है, इसके परपेंडिकुलर ऐसे ऐसे घूमेगा, phy ऐसे घूम रहा है, और phy बढ़ाना है तो आपको इस तरफ को ऐसे घूमना पड़ेगा, तो ये phy कैप का डायरेक्शन यहाँ पर ऐसा बनेगा और जेड कैप का डायरेक्शन यहाँ पे ऐसा बनेगा। तो अलग-अलग पॉइंट्स पे जब आप रहेंगे तो एस कैप और phy कैप के डायरेक्शंस बदल जाएंगे, लेकिन जेड कैप का डायरेक्शन नहीं बदलेगा। तो ये हमारे यूनिट वेक्टर्स हैं एस, phy और जेड के डायरेक्शन में। तो कंप्लीटनेस के लिए हम लिख लें जेड कैप के लिए जो बाकी के दो हैं, जेड कैप को छोड़, जेड को छोड़ करके एस और phy, इनको अनचेंज्ड रहना है, और जेड को जेड, जेड को जेड से जेड प्लस डी जेड हो जाना है। ये, ये डायरेक्शन है, इसका ध्यान रखेंगे। इसके बाद हम जो चीज़ें करेंगे वो line elements की बातें करेंगे। line elements, मान लीजिए हम एस कैप डायरेक्शन में चलते हैं और एस का वैल्यू एस से एस प्लस डी एस कर देते हैं, तो कितनी दूरी चली? अगर हम एस कैप के डायरेक्शन में मूव करें, हम जहां हैं वहां से एस कैप के डायरेक्शन में मूव करें, फिर से एक चित्र बना लेते हैं ताकि बहुत घचपच ना हो। ये Y axis, X axis, Z axis, यहाँ कहीं पर पॉइंट है मान लें, और इससे हमने ये परपेंडिकुलर डाला, जेड एक्सिस पर ये परपेंडिकुलर डाल दिया, और ये एस है और ये एस कैप का डायरेक्शन है।
इस डायरेक्शन में हमें एस को एस प्लस डी एस बना देना है, phy नहीं बदलना, जेड नहीं बदलना। कितनी दूरी चलना पड़ेगा? डी एस दूरी चलना पड़ेगा। तो जो एस था वो यहाँ पहुँच गया तो एस प्लस डी एस हो गया। तो ये जो डिस्टेंस है ये एस कैप के डायरेक्शन में इतना चलने से ये बनेगा, एस की जगह एस प्लस डी एस हो जाएगा। अब सोचें कि हमें phy को phy प्लस डी phy बनाना है, एस को नहीं बदलना, जेड को नहीं बदलना, तो phy कैप के डायरेक्शन में चलना। तो phy कैप के डायरेक्शन में कैसे चले हम? यहाँ से ऐसा घूमना पड़ेगा हमें, ऐसे घूमना पड़ेगा। यहाँ रहेंगे, ये अगर यहाँ होता पॉइंट तो phy बराबर ज़ीरो होता, और फिर यहाँ होता तो बढ़ जाता phy, और बढ़ जाता और बढ़ जाता, यहाँ पहुँच जाते तो 90 डिग्रीज हो जाता, इसके ऊपर आ जाते। ऐसे घूमना पड़ता है, ऐसे सर्कल पर चलना पड़ता है phy को बदलने के लिए। और कितना चलना है अपने को, कितना घूमना है, phy को phy प्लस डी phy बना देना है। और जो पॉइंट है वो उसकी डिस्टेंस यहाँ से एस है, सेंटर वो जो सर्कल बन रहा है उसका सेंटर एस है। तो आप सोचो त्रिज्या एस है, रेडियस एस है, तो अगर हमें उसको डी phy घुमा देंगे तो डिस्टेंस कितना चलेंगे हम, राइट। तो बोर्ड पे अगर मैं इसको बनाऊं तो कुछ हमें ऐसा बनाना पड़ेगा कि ये इसका मान लें कि सर्कल है, ये ये सर्कल है जेड एक्सिस के अबाउट, तो यहाँ से मुझे phy कैप वाले डायरेक्शन में चलना पड़ेगा, जिधर भी ये phy कैप है उधर के डायरेक्शन में चलना पड़ेगा ऐसा। लेकिन ये डिस्टेंस चलना कितना पड़ेगा, ये एंगल phy था, ये एंगल डी phy, और बढ़ गए हम इस पे, तो इसलिए ये जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस है एस इंटू डी phy. किस डायरेक्शन में चले हम? phy कैप डायरेक्शन में चले। तो ये लाइन एलिमेंट्स बन रहे हैं, इस डायरेक्शन के लिए line element बन रहा है डी एस, और इस डायरेक्शन में, और इसके लिए phy कैप के लिए हमें ये लाइन बन रही है, एस डी phy लेंथ है इस लाइन की, जितना हमें डिस्प्लेस होना पड़ा है, ये लाइन बनी, इतनी बड़ी लाइन बनी phy कैप के डायरेक्शन में। और जेड को अगर बदलना हो तो ऊपर चढ़ना पड़ेगा, तो यहाँ से ऐसे सीधा ऊपर चढ़ेंगे हम, ऐसे कितना चढ़ेंगे, जेड को जेड प्लस डी जेड बनाना है, कितना चढ़ेंगे, डी जेड चढ़ेंगे। तो ये जो है ये D Z into Z cap ऐसा, तो ये लाइन एलिमेंट्स बना। इसके बाद आता है बहुत महत्वपूर्ण surface element, और उसके बाद आप सोच ही समझ ही गए होंगे क्या आने वाला है। surface element में हम एक को फिक्स रखेंगे और दो को घुमाएंगे।
दो coordinates को बदलेंगे और एक को फिक्स रखेंगे। तो मान लीजिए हमने s को फिक्स रखा हुआ है, तो यानी z axis से जितना डिस्टेंस है वो फिक्स रखा हुआ है, तो हम कहाँ कहाँ जा सकते हैं, हम कहाँ कहाँ जा सकते हैं। अगर हमें कहा गया कि ये इससे आप s दूरी पर रहिए और इस s को हमें नहीं बदलना है, phy को और z को बदलना है, तो हम phy बदलेंगे तो हम कुछ ऐसे ऐसे जाएंगे, ऐसे जाएंगे, कितना डिस्टेंस जाएंगे यहाँ से यहाँ तक में, s इंटू डी phy, ये, ये element s into D phi. और z को जब हम बदलेंगे डी जेड ऊपर या नीचे, तो हम ऐसा ऊपर चढ़ेंगे, ऐसे ये डी जेड है हमारा, तो डी phy और डी जेड इससे मिलकर के यहाँ पे आपको एक surface बनेगा, छोटा सा surface बनेगा। टेबल पर देखने की कोशिश करें, अगर मेरा ये पॉइंट है, देखिए ये पॉइंट है, हम पुराने पॉइंट पे आ जाते हैं हम, ये पॉइंट है हमारा, ये, ये पॉइंट है पी, एस phy जेड सब कुछ है यहाँ पे लिखा हुआ है। phy डायरेक्शन में चलेंगे हम, ऐसे चलेंगे हम, इस तरफ को हम चलेंगे तो ये ऐसे चले हम, कितना चले S D phi. Z direction की तरफ चलेंगे तो डी जेड चलेंगे ऊपर, ये एस नहीं बदलने देना है ऐसा, तो ये जो एस डी phy इधर डी जेड इधर, ये जो एलिमेंट बना ये बना S into D phi into D Z, ये एक एरिया एलिमेंट बना। इसी प्रकार से आप बाकी के एरिया एलिमेंट्स भी बना सकते हैं। हमारे लिए ये महत्वपूर्ण है, इसलिए हम अभी यहीं पे रुकेंगे। ज़रूरत जब पड़ेगी तो हम दूसरे वाले एरिया एलिमेंट्स भी बनाएंगे, surface एलिमेंट्स। तो S constant, S constant, phi बदलेगा, तो जब phy बदलेगा तो इतना डिस्टेंस चलिएगा, और Z बदलेगा तो इतना डिस्टेंस चलिएगा, और ये जो दो लाइंस बनी इनसे फिर रेक्टेंगल कंप्लीट कर लीजिए, तो वो जो एरिया बना वो S D phi D Z बना। डायरेक्शन क्या है, अगर हम डायरेक्शन सोचें इस पर नॉर्मल, इस पर परपेंडिकुलर, तो एस बढ़ने वाली डायरेक्शन में है वो, क्योंकि एस को कांस्टेंट रखते हुए हम चले हैं तो एस बढ़ने वाला डायरेक्शन उस पर परपेंडिकुलर है। दिस इनटू एस कैप, ये उसका डायरेक्शन होगा। इसी तरह बाकी भी आप तुरंत लिख सकते हैं। phy अगर कांस्टेंट हो तो आपको एस बदलना है, आप डी एस चलेंगे, आपको जेड बदलना है, आप डी जेड चलेंगे, तो ये जो है ये phy कैप का डायरेक्शन आएगा। और इसी प्रकार से अगर जेड को कांस्टेंट रखना है तो एस को बदलना है तो डी एस चलेंगे, और phy को बदलना है तो एस डी phy चलेंगे, और ये जेड के डायरेक्शन इसका इस पर परपेंडिकुलर डालेंगे तो जेड का डायरेक्शन बनेगा। तो ये हमारे surface एलिमेंट्स कहलाते हैं। और फिर volume element, सबको बदल दो थोड़ा थोड़ा, volume element, जहां है वहां से एस को बदलिए, एक छोटी सी लाइन बनी, phy को बदलिए, एक छोटी सी लाइन बनी, जेड को बदलिए, एक छोटी सी लाइन बनी, और उन तीनों से मिला के एक, एक क्यूबॉइड बना लीजिए। डी एस एक तरफ, एस डी phy दूसरी तरफ, डी जेड तीसरी तरफ, इन तीनों से मिला करके और उसका पूरा रेक्टेंगुलर स्ट्रक्चर बना लीजिए, तो ये हो गया। तो D S, S D phi और डी जेड, ये कहलाता है volume element. चर्चा को आगे भी जारी रखेंगे अगले क्लास में।